आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो देखो क्वेश्चन में हमें सिंप्लीफाई करने के लिए कहा गया, फर्स्ट पार्ट जो गिवन है उसमें ए की पावर तीन इंटू बी की पावर माइनस टू और सी की पावर माइनस फोर और उसकी पावर हमारे पास, इसका मतलब क्या होता है वन बाई फाइव है। नीचे बात करें तो ए की पावर एट और बी की पावर थ्री इंटू सी की पावर माइनस नाइन और उसकी पावर हमारे पास कितनी है वन बाई फाइव है। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखो सबसे पहले हम अगर हम बात करें सिर्फ न्यूमरेटर की तो हम उसको लिख सकते हैं, देखो ए की पावर थ्री, बी की पावर माइनस टू और सी की पावर माइनस फोर और उसकी पावर वन बाई फाइव लिख सकते हैं इसको हम, ठीक है। तो अब देखो ए की power three into one by five हमारे पास कितना हो जाएगा, ए की पावर थ्री बाई फाइव हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई बी की पावर कितना हो जाएगा, बी की power minus two by five हो जाएगा। सेम ऐसे ही मल्टीप्लाई बाई सी करें तो माइनस फोर बाई फाइव हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। ये तो न्यूमिनेटर की बात हो गई। डिनोमिनेटर की बात कर लेते हैं, हम फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन कर रहे हैं। देखो डिनोमिनेटर में हमारे पास ए की पावर एट है, मल्टीप्लाई बाय बी की पावर थ्री मल्टीप्लाई बाय सी की पावर माइनस नाइन और उसकी पावर कितना है वन बाई फाइव है। तो पावर देखो मल्टीप्लाई हो जाएंगे हमारे पास, ए की पावर एट बाई फाइव हो जाएगा, बी की पावर हमारे पास थ्री बाई फाइव हो जाएगा और सी की power minus nine by five हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसको लिख सकते हैं, अगर हम बात करें न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर की तो हम क्या लिख सकते हैं इसे, देखो ए की पावर हमारे पास कितना है, ए की power three by five into B की power minus two by five into C की power minus four by five divide by denominator की बात करेंगे हम, देखो डिवाइड बाय डिनोमिनेटर की वैल्यू कितनी आई है, ए की power eight by five, A की power eight by five into B की पावर हमारे पास कितनी है three by five, three by five into C की पावर हमारे पास माइनस का नाइन बाई फाइव है। अब देखो अगर हम बात करें m की पावर ए की power m divide by a की पावर n है, डिवीजन में अगर पावर्स है और बेस सेम है हमारे पास तो a की वैल्यू हो जाएगी a की power m minus n division में। और अगर मल्टीप्लीकेशन में हमारे पास अगर हम कहें a की पावर m इंटू ए की पावर n है, बेस सेम है तो मल्टीप्लीकेशन के केस में पावर्स जो है ऐड हो जाएंगी तो a की पावर m प्लस एन हो जाएगा, ठीक है। तो अब हमारे पास देखो बेस सेम है, बेस सेम है हमारे पास कुछ इस फॉर्म में है, तो हम कह सकते हैं कि a की पावर m माइनस एन हो जाएगी। देखो डिवीजन में a की पावर थ्री बाई फाइव और a की पावर एट बाई फाइव है, तो हम कह सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं a की power three by five minus eight by five लिख सकते हैं। मल्टीप्लाई बाय सेम b की बात करें तो minus two by five minus minus three by five हो जाएगा। मल्टीप्लाई बाय सी की बात करें तो डिवीजन में माइनस होंगी तो माइनस का four by five minus into minus का नाइन बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं कि a की पावर कितना हो जाएगा, देखो एलसीएम तो हमारे पास आ गया फाइव।
यहाँ से थ्री आ गया और यहाँ से माइनस का एट आ गया। मल्टीप्लाई बाय बी की बात कर लेते हैं, एलसीएम फाइव आ गया हमारे पास, यहाँ से माइनस का टू आ गया और माइनस का थ्री आ गया। मल्टीप्लाई बाय सी की बात कर लेते हैं, एलसीएम तो हमारे पास फाइव आ जाएगा, माइनस फोर और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस का नाइन। तो हम कह सकते हैं अब कि यहाँ से देखो ए की पावर हमारे पास कितनी आ जाएगी, माइनस का five divide by five, multiply by B की पावर भी माइनस का five divide by five, multiply by C की पावर देखो माइनस का चार और प्लस का नाइन तो प्लस का पांच बचेगा तो फाइव बाई फाइव हो जाएगी। अब हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, फाइव से काट दे ऊपर नीचे तो ए की पावर हमारे पास माइनस वन बचेगी, मल्टीप्लाई बाय बी की पावर भी देखो माइनस का वन बचेगी, तो बी की पावर माइनस वन इंटू यहाँ पर सी की पावर वन बचेगी, ठीक है। अब देखो अगर कोई एक्सप्रेशन की पावर हमारे पास नेगेटिव है तो उसका मतलब क्या होता है, वन डिवाइड बाय ए है। अगर हमारे पास ए की पावर माइनस टू होती तो हम लिखते one, one divide by A की पावर टू, तो माइनस नेगेटिव का मतलब वन ए जो है डिवीजन में। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ए की पावर माइनस वन है तो इसको हम लिख सकते हैं one by A multiply by B की पावर माइनस वन को one by B multiply by C, जो कि किसके इक्वल हो जाएगा, C divide by A upon B. तो ये जो आंसर आ गया ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया देखो, ठीक है। सेकंड पार्ट को और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सेकंड पार्ट हमें गिवन है उसकी बात करेंगे 125 की power one by four into eight की power one by three plus twenty seven की पावर वन बाई थ्री और उसकी पावर वन बाई फोर। तो सेकंड पार्ट को हम राइट डाउन कर लेते हैं। देखो सेकंड पार्ट जो हमें गिवन है 125 की पावर हमें गिवन है one by four into eight की power one by three plus हमें क्या गिवन है देखो, प्लस है हमारे पास 27 की पावर वन बाई थ्री और उसकी power one by four, twenty seven की power one by three, twenty seven की पावर वन बाई थ्री है देखो वन बाई थ्री और उसकी पावर वन बाई फोर। तो हम कह सकते हैं यहाँ से कि 125 को हम लिख सकते हैं कि 5 का क्यूब हो जाएगा, five into five twenty five, twenty five into five करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव, तो 5 की पावर 3 और उसकी पावर वन बाई फोर हो जाएगा। इंटू एट को हम लिख सकते हैं कि 2 की पावर 3 है और उसकी पावर वन बाई थ्री है हमारे पास, 2 की पावर 3 कितना होगा, 8 होगा, प्लस ट्वेंटी सेवन को हम 3 की पावर 3 लिख सकते हैं और उसकी पावर वन बाई थ्री है हमारे पास, और जो कंप्लीट जो है उसकी पावर हमारे पास वन बाई फोर है। यहाँ से हमारे पास आ जाएगा, देखो पावर्स मल्टीप्लाई हो जाएंगी तो 5 की पावर थ्री बाई फोर आ गया ये तो हमारे पास। यहाँ अंदर बात करें ब्रैकेट के अंदर 2 की पावर, देखो मल्टीप्लाई करेंगे three into one by three करेंगे तो 3 से 3 कैंसिल आउट हो जाएगा हमारे पास, वन डिवाइड बाई थ्री है ये हमारे पास, तो वन इंटू देखो three into one by three तो 3 से 3 कैंसिल आउट हो गया, 2 की पावर 1 जो कि 2 ही रहेगा, प्लस तीन से अगर हम कैंसिल आउट कर रहे हैं इसे तो ये भी देखो three into one by three है तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, तीन की पावर एक बच गया मतलब कि थ्री और उसकी पावर वन बाई फोर। तो हम इसे कह सकते हैं, ये आ गया हमारे पास फाइव की फाइव की power three by four into five की पावर वन बाई फोर। अब देखो हमें पता है कंसेप्ट की ए की पावर एन इंटू ए की power n is equal to multiplication में है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी, बेस सेम है तो ए की पावर एम प्लस एन। अब देखो बेस सेम है फाइव है हमारे पास, तो फाइव की power three by four plus one by four हो जाएंगी। इसको हम कह सकते हैं कि फाइव की पावर देखो एलसीएम कितना आ जाएगा हमारे पास, एलसीएम फोर आ जाएगा और यहाँ से थ्री यहाँ से वन, तो ये आ गया हमारे पास फाइव की power four by four, four से फोर कैंसिल आउट हो गया वन, तो मतलब कि फाइव की power one is equal to five. तो सेकंड जो पार्ट है उसका आंसर फाइव आ गया और जो फर्स्ट पार्ट है उसका answer c by c upon a b आया था हमारे पास। तो हम कह सकते हैं कि फर्स्ट पार्ट का जो आंसर है वो सी अपॉन ए बी है और सेकंड पार्ट का जो आंसर आया वो हमारा फाइव आया। अब देखो हम मैच कर लेंगे, सी अपॉन ए बी हमें कौन से ऑप्शन में गिवन है, ऑप्शन टू में देखो फर्स्ट पार्ट का आंसर हमें c upon a b given है और सेकंड पार्ट का आंसर फाइव गिवन है, मतलब ऑप्शन टू हमारे आंसर से मैच कर रहा है। So option two will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।